तो दोस्तों आज हम बात करेंगे 780 पार्ट की 2007 मौररीटी और बहुत ही सफ्की गाड़ी है बावन हजार उपे में मात्र मिल रही है गाड़ी की कंडिशन भी बहुत प्यारी है मैं हूँ आपका होस राजा पार्क के अंदर यह गाड़ी यहाँ पर आपको मिलेगी गाड़ी बताता हूँ और बताता हूँ इस गाड़ी के अंदर फीचर्स क्या-क्या है तो चलिए देखिए फ्रेंट से स्टार करते हैं गाड़ी ऑल्मोस ओरिजिनल पेंट पे है खाली यह दो बंपर जरूर पेंट हुए वह हैं इस गाड़ी के बागी आप देखी कंडिशन कितनी अच्छी है गाड़ी की यह देखी मैं आपको दूर से और दिखाता हूँ इस बजट के अंदर इस तरह की गाड़ी मिलना काफी मुश्किल हो जाता है इस बजट में स्कूटर मोटर साइकल नहीं आते हैं थोड़ी स्पेस कम होनी की वज़े से मेरा कैमरा पूरा घूम नही दिखाता हूँ बिल्कुल नीट और क्लीन कंडिशन की गाड़ी है इसमें ना जाहतर स्क्रेच भी नहीं है और काफी कॉंपैक्ट ने छोटी गाड़ी है यह देखी मैं पूरा आपको इसका राउंड दिखाता हूँ क्यामरा दूर से भी करके मैं आपको दिखायेता हूँ कि देखी आप काफी साफ सुत्री गाड़ी है इस पेस कम होने की वज़े से मेरा कैमरा पूरा मुविंग में तो आ रहा है लेकिन स्पेस नहीं है तो मैं आपको पूरा थोड़ा कम दिखा पा रहा हूँ चली दोस्तो अब इसके इंजन के बारे में दिखाते हैं आपको कि इंजन इसका कैसा है ये है हमारे अज्ये शिंग जी देखिए बोनट भी खोल दिया है इंजन भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है ये देखिए आप बिल्कुल साफ सुत्रा इंजन पड़ा है और इसमें 1000 सीची का पार्स अभी तक अवेलेबल है यह देखिए आप मैं आपको पूरा इंजन नीट अन क्लीन पड़ा हुआ है चलिए अब आपको दिखाते हैं इंटीरियर तो तो फीचर्स की बात करें तो इस गाड़ी के अंदर पावर स्टेरिंग है सेंटर लॉकिंग है एसी है हीटर है पावर विंडो नहीं है इसके अंदर और इसके अंदर यह PS वाला मॉडल है इसमें तीन तरह के मॉडल आते हैं PS, LS और LT और यह देखिए आप यहाँ पर भी काफी स्पेस दीविए समानुमान रखने के लिए बस पावर विंडो नहीं है बागी हीटर भी है और यह देखिए नए बिल्कुल नए सीट कवर है इस गाड़ी के अंदर और इंटीर भी काफी साफ सुतरा है मैं आपको दूसरी साइट से इंटीर भी दिखाते हूं इदर भी देखिए समान रखने के लिए काफी जगे दी भी है इसके अंदर और यह बॉक्स दिया हूँ है इसके अंदर जो भी छोटा मोटा समान हम इसके अंदर रख सकते हैं एसी के वेंट है और चार सिलेंडर गाड़ी है दोस्तों सबसे बड़ी है बात है कि चार सिलेंडर गाड़ी है और यह देखिए एसी के नोब वगेरा हीटर है एसी है और इसमें स सिस्टम भी है और अभी इस गाड़ी के अंदर हमें कुछ भी कराने की ज़रुत नहीं है यह देखी ओरिजिनल चली भी 53,000 के आसपास है और इसका इंटिरियर वगेरा सारा डेश बोर्ड वगेरा मिल्कुल फ्रेश है ऐसा नहीं कि काफी स्क्रेचेज वगेरा है एसी में है यहां नीचे भी हमें दो गलास रखने की स्पेस मिलती है गलास के सातल आप और इसमें स्पेस हैको भी समा रखना चाहिए व्लार इसमें खेद और法 않 के स्प्रेंदर मिलेंगे यह आज कल तब गाड़ीं ने दोनों दोर के अंदर सीट कवर मैंने जैसे आपको बताया कि बिल्कुल नए है पीछे भी हमें सीट बैल्ट मिलती है पीछे का इंटियर भी आप देख लीजिए बिल्कुल नीट एंड क्लीन है इस रेट में दोस्तों और क्या लेंगे हम कि हमें पावर स्टेरिंग मिल रहा है सेंट 40% अभी ये टायर चलेंगे अब बात करते हैं सी डिगी की डिगी में भी काफी स्पेस है आप ये देखिए और सबसे अच्छी बात देखी गाड़ी कितनी अच्छी कंडिशन में रखी गई है कि गाड़ी के अगर पैचान करनी है तो इसका ये कार्पेट देखिए काफी इसका जैक जॉड वी पाना जो टूल किट हम जिसे बोलते हैं और इसके नीचे है इसके अंदर स्टैपनी तो दोस्तों इस हिसाब से गाड़ी देखी जाए तो इस रेट के अंदर कहीं से भी गाड़ी बुरी नहीं है क्योंकि इस रेट में हमें धंकी मारूतिक कार नहीं म दोस्तों अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को शब्सक्राइब जरूर करिएगा तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रीजू सपार्ट शैवलेट इस पार्ट गाड़ी का ये गाड़ी जो मैंने आपको बता यह जैपूर के अंदर राजा पार्क में एंडी कार्स बजार के अंदर मिलेगी एड्रेस में डिस्क्रेप्शन में दे दूगा उनका नमबर दे दूगा अंली 52,000 के अंदर 2007 मॉडल की स्पार्क है पीएस मॉडल है, फर्स्ट ओनर गाड़ी है और इंशोरेंच इसमें थर्ड पार्टी मिलेगा, ट्रांस्फर चार्जेज आपका आएगा, अगर आप इसे पर्चेस करना चाहें तो मैं एंडी कार्स का नीचे एड्रेस और नमबर दे दूगा तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा और बहुत जल्दी अब जो ठञब रहेगा उसमें बताऊंगा कि आप गाड़ी जो एक्सिडेंट है उसको आप कैसे पैचान सकते हैं, किस तरह से हम उस गाड़ी को पैचान सकते हैं तो दोस्तों अगर यह मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरू करेगा नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी हाजिर होते हैं मिस्सिंग कार्ज में तक तक लिए नमस्कार जैहन